असलाम अलेकुम देश्टूडेंट्स, क्लास टू इंग्लिश टापिक हमारा, वाइ बियर स्टेल इस शाट हमने प्रीविश लेक्षिर में पढ़ा था कि जो लेसन में कि बियर जो रीच है उसकी दुम छोटी है यह था ना हमार टापिक, फिर हमने पढ़ा कि एक दिन जो बियर उसको एक लूमडी नज़ आती है जिसके आत में बहुत सारी मचलिया होती है और वो से पूछता है कि कहां से ली तो वो से बताती है कि तुम मेरे साथ चलना, मैं तुम्हें बताऊंगी कि इतनी अची मचलिया कैसे लेती है तो हमने देखा था कि वो उसके साथ जाता है, आज हम देखते हैं कि आगे उसके साथ क्या हुआ At last he began to feel cold जब उसे पूंस्ट रखी होल में तो उसको ज्यादा सर्दी लगने लग गई And he moved a little और वो थोड़ा सा हिला At last he began to feel cold At last he began to feel cold And he moved a little And he moved a little और वो थोड़ा सा हिल गया Wait, wait until more fish have taken hold of your tail Wait until more fish have taken hold of your tail उसने कहा के हिलो नहीं थोड़ा और इंतिजार करो ताके दूसरी मचलियां भी आजहें Fox reminded, Fox reminded, Fox reminded लूम्णी ने उसे याद करवाया Just then, some dogs Just then, some dogs Just then, some dogs Began to bark Began to bark Began to bark On the bank of the river On the bank of the river On the bank of the river Just then, some dogs began to bark on the bank of the river. फिर फोड़ी देर बाद कुछ कुट्टे जो हैं पो दर्याखी किनारे पर भॉंखने लागे. Bear was so afraid that he jumped up quickly and pulled with all his might. and pulled with all his might. But his tail was frozen in the ice. Reach जो हो बहुत होफ जदा हो गया और जल्दी से jump लगाने लगा और उसने अपने पुंच जो हैं वो पूरे ताकत से खैंची लेकिन उसकी पुंच जो हो बरफ में पूरी तरह से jump चुकी थी. तो लोमडी ने इसका साथ जो चाल से ली थी उसको बेवकूफ बनाया था. वो बैठा रहा जब ज़्यादा टाइम के लिए थंडे पानी में अपनी पुंच को रखकर तो उसकी पुंच भी जो है वो पानी में jump गई थी. He pulled and pulled उसने खेंचा और जोर से खेंचा अंटिल दे टेल वास ब्रोकन आप यहां तक के उसकी पुंच भी तूट गई. Fox ran away, Fox ran away, Fox ran away, Lopping at the tree, He had played on beer, Lopping at the tree, He had played on beer. लूमडी जो है वहां से बाग गई और वो हसने लाग गई जो चाल उसने रीच के साथ चली थी, यानि कि उसने जो रीच को बेवकूफ बनाया था मच्छियों के बहाने, उसमें वो काम्याब हो गई और वो उसके उपर बड़े जोर जोर से हसने लाग गई. तो आपने देखा कि किस तरह से एक चलाक लूमडी ने एक मस्तूम से रीच को बेवकूफ बनाया और उस बालू जो भी है, उसकी जो पूंच है उसकी बेवकूफी के वज़े से तूट गई और लूमडी की चलाकी की वज़े से बीचीक है? अब आपने क्या करना है पेज मिंबर 33 से, यहां से आपने स्टार्ट करना है ट्लास्ट और अन वियर तक आपने इसकी घर में अच्छी तरह से रीडिंग करनी है, यह इसका आपका होमड़क है, अलाफीज